नमस्कार मैं हूँ राखी रक्षा और आप देख रहे हैं जी एन भारत वो तकलीफ में भी इंतिजार का दिया जलाई रखता है पर रिम्स है की मानता नहीं जी हाँ हम बात कर रहे हैं जार्कन राजी के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स की जहां पूरे जार्कन प्रदेश से लोग इलाज कराने आते हैं जिस उमीद की डोर को लेकर लोग इलाज कराने आते हैं रिम्स की असुविधाईं उन डोरों को काट कर उन्हीं बदहाली में रहने को मजबूर कर लेती है मिल रही जानकारी के अनुसार रिम्स के नियूरो बॉर्ड में तेरा मरीज ऐसे हैं जो पिछले एक महिना से सिया मशीन के ठीक होने का इंतिजार कर रही है अब तो आलम ये है कि डॉक्टर्स बिना ओपरेशन के ही मरीजों को छुट्टी दे ले रहे है प्रवन्धन की ओर से आश्वासन दो दिया जा रहा है पर मशीन की हालत में कोई सुधार नहीं हो रहा है याद होगा कि रिम्स की बधाली पर जार्पनाई कोट ने स्वता संज्यान लेते हुए रिम्स को फटकार भी लगाई थी लेकिन स्थिती वैसी की वैसी ही बनी हुई है ना रिक्ट पदों पर बहाली की जा रही है ना उपकर्णों की खरीदी की जा रही है गुरुना महमारी ने जिस तरह से स्वास्त सुविधाओं की एहमियत समझाई है ऐसे में रिम्स अस्पताल की ये स्थिती सरकार और रिम्स प्रवंधन पर सीधे तौर पर सवाल ख़़ा करती है अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद राएट उसे लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहे जी एन भारत के साथ धन्यमाद